हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study inter में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग class 12th यानी कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए हिंदी के महत्वपूर्ण objective question का Chapter Wise तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज़ का चार नंबर वीडियो है। हिंदी के महत्वपूर्ण objective question के लिए तीन वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। तो अगर आप अभी तक इस सभी तीन वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि हिंदी के तीन चैप्टर के सभी महत्वपूर्ण objective question का हम लोग तैयारी कर चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में आपका हिंदी का जो चौथा चैप्टर है, जिसका नाम है अर्धनारीश्वर और जिसके लेखक है रामधारी सिंह दिनकर, इस चैप्टर से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण objective question का डिस्कशन करने वाले हैं। तो लास्ट तक जरूर देखिएगा, एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं कीजिएगा। यहाँ जो है फर्स्ट क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि किस रचनाकार की पंक्तियाँ हैं। नीचे जो ये पंक्तियाँ दिया गया है यह किस रचनाकार की है। पंक्ति क्या है पढ़ने की कोशिश करेंगे। पंक्ति है नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही का माला है। यह जो सभी सेंटेंस है, ये वाक्य जो है किसके किस रचनाकार का है। तो यहाँ पर एक का जो आपका डी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखेंगे रामधारी सिंह दिनकर जी के द्वारा ये जो पंक्तियाँ हैं वो लिखा गया है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे नेक्स्ट दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना है, निम्नलिखित में से किस रचना को ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है मिल चुका है। तो दो का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे उर्वशी, और उर्वशी जो है वो रामधारी सिंह दिनकर जी का ही रचना है, यह भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है यहाँ आपके तीन नंबर क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्य कृति है। मतलब युद्ध और शांति से संबंधित जो लिखा गया काव्य कृति है वो निम्नलिखित में से कौन सा है। तो तीन का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। याद रखेंगे कुरुक्षेत्र। और कुरुक्षेत्र शब्द आप जैसे ही समझते हैं तो आप सभी समझ सकते हैं कि ये जो क्षेत्र है वो युद्ध से संबंधित ही है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे कुरुक्षेत्र जो है युद्ध और शांति से संबंधित जो है रचना है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है चार नंबर क्वेश्चन को। चार नंबर क्वेश्चन है कि अर्धनारीश्वर का किस विधा से संबंध है। मतलब अर्धनारीश्वर जो पाठ है वो पाठ की कौन सी विधा है। तो चार का यहाँ पर जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखेंगे यह एक क्या है, निबंध है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे नेक्स्ट हम लोग पाँच नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अर्धनारीश्वर शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताइए। यहाँ पर आपको अर्धनारीश्वर जो निबंध है इसके निबंधकार कौन है।
तो पाँच का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, that means याद रखेंगे रामधारी सिंह दिनकर अर्धनारीश्वर के निबंधकार हैं। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे छः नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन, बोला जा रहा है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था। तो छः का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, that means याद रखेंगे तेईस सितंबर 1908 ईस्वी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही छः का बी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अभी हम लोग हिंदी का Chapter Wise जो है तैयारी कर रहे हैं और हिंदी का पांच मॉडल सेट भी हम पढ़ा चुके हैं। तो हिंदी के पांच मॉडल सेट को भी अगर आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस आप जो है प्ले लिस्ट में जाकर के उस सभी को जरूर जो है देख लीजिएगा। चलिए देखते हैं और सात नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। पूछा जा रहा है रामधारी सिंह दिनकर का निधन कब हुआ था। रामधारी सिंह दिनकर जी का जो निधन है वो कब हो गया? तो सात का सी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को इनका जो है निधन हो गया था। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, रामधारी सिंह दिनकर अपने बिहार से हैं, तो बिहार से हैं तो ये ऐसे भी आप लोगों के लिए काफ़ी फेमस हो जाते हैं। तो इनके बारे में आपको बहुत सारा चीज़ पता होना चाहिए। जैसे आपको सबसे पहले बता दें कि रामधारी सिंह दिनकर जी जो है उनका गांव जो है सिम उनका जो जन्म है सिमरिया गांव बेगूसराय जिला और बिहार राज्य में हुआ था। और उनके पिता का नाम था रवि सिंह। क्या नाम था? रवि सिंह था। और इनके नाम में आप क्लियरली देख सकते हैं कि दिनकर लगा हुआ है, दिनकर इनका टाइटल है, ठीक है। तो दिनकर जो लगा हुआ है ये दिनकर क्यों लगा हुआ है? तो आपको बता दें उनके पिताजी का नाम था रवि सिंह और रवि जो शब्द है वो सूर्य का पर्यायवाची है और सूर्य का पर्यायवाची दिनकर भी है। तो एक तरह से समझिए कि ये अपने पिताजी का नाम क्या किए हुए हैं, लास्ट में लगाए हुए, क्योंकि रवि का ही पर्यायवाची शब्द होता है कौन चीज़, दिनकर। और ये हिंदी के क्या थे, महान कवि थे। और दूसरे बात अगर देखा जाए तो ये आपको बता दें कि लंगट सिंह कॉलेज में हिंदी के विभागाध्यक्ष भी थे। और लास्ट में जाकर के इन्होंने भारत सरकार का जो है ये भारत सरकार के हिंदी सलाहकार के पद पर भी सुशोभित हुए। तो इनके बारे में आपको जानना जरूरी है क्योंकि आपके एग्जाम में एक टॉपिक ऐसा भी आ जाता है जिसमें आपको बताना रहता है कि भाई क्या करो, आपने आ, अपने फेवरेट कवि के बारे में लिखना होता है, तो आप जो है दिनकर जी के बारे में लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है नौ नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दिनकर को कि दिनकर को किस गद्य पुस्तक पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। साहित्य अकादमी पुरस्कार किस गद्य पुस्तक के लिए इन्हें दिया गया था? तो नौ का जो आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, याद रखेंगे संस्कृति के चार अध्याय। यह जो पुस्तक था इस पुस्तक के कारण इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग दस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दिनकर को कौन सा पुरस्कार मिला था।
तो दस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखेंगे पद्म भूषण यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे और आपको बता दें कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर आप अभी तक हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। नहीं तो प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा LGR Study App, तो वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दिनकर की कविता का कौन सा गुण नहीं था। दिनकर जी की कविता का कौन सा गुण जो है नहीं है। तो ग्यारह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन से होगा, याद रखेंगे मसृणता, मसृणता जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है बारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दिनकर किस युग के कवि थे। तो बारह का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे छायावादोत्तर युग के ये क्या थे, कवि थे। कौन? तो दिनकर जी। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आपके तेरह नंबर क्वेश्चन को। तेरह नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है आपसे पूछा जा रहा है कि कामनी तो आ, अपने साथ, क्या बोला गया, कामनी तो अपने साथ डॉट डॉट की शांति लाई है। कामनी तो अपने साथ डॉट डॉट की शांति ला, लाती है। तो यहाँ पर डॉट डॉट में यानी कि खाली जगह में आपको भरना है, तो क्या सही यहाँ पर आपका आंसर होगा। तो तेरह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा। That means याद रखेंगे यामिनी, मतलब कामनी तो अपने साथ यामिनी की शांति लाती हैं। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग चौदह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जिस पुरुष में नारीत्व नहीं है डॉट डॉट है, वह पुरुष कैसा है। तो चौदह का बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे अपूर्ण है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके पंद्रह नंबर क्वेश्चन को। पंद्रह नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि अर्धनारीश्वर का क्या अर्थ है। अर्धनारीश्वर का क्या अर्थ है यह आपको बताना है। ए ऑप्शन आपको दिया गया है आ, आधी नारी, बी ऑप्शन दिया गया है पूरी नारी, सी ऑप्शन दिया गया आधा पुरुष, और जो डी ऑप्शन है वो है अर्धनारीश्वर शंकर और पार्वती का जो है आ, कल्पित रूप है जिसका आधा अंग पुरुष का और आधा अंग नारी का है, नारी का होता है। तो यहाँ पर सही आंसर कौन सा है? तो पंद्रह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। याद रखिएगा कि अर्धनारीश्वर जो शब्द है इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है अर्धनारीश्वर जो है शंकर और पार्वती का कल्पित रूप है जिसका आधा अंग जो है पुरुष का और आधा अंग नारी का होता है। इस तरह से आपका जो है चार नंबर चैप्टर भी कंप्लीट होता है। इतना क्वेश्चन आप लोग चार नंबर चैप्टर से ज़रूर जो है याद रखेंगे। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए, और अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और इसका PDF आप लोगों को हमारे मोबाइल ऐप पर जो है मिल जाएगा, जहाँ से आप लोग जो है डाउनलोड कर सकते हैं। मोबाइल ऐप पर आप लोगों को सभी सब्जेक्ट का PDF मिल जाएगा, सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव का, Quick Revision Notes का, मॉडल पेपर का। तो वहाँ से आप लोग कुछ रुपया, पाँच दस रुपया ही रखा गया है, उतना आपका ज़्यादा दाम नहीं रखा गया है। तो पाँच दस रुपया वहाँ पर पेड करके आप लोग सभी PDF को जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो लोग अभी तक मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से मोबाइल ऐप जो है आप लोग ज़रूर जो है डाउनलोड कर लीजिए। या नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं आप लोग अगर जा रहे हैं तो आप प्ले स्टोर पर सर्च कर लीजिए LGR Study App, तो वहाँ से भी आप लोगों को मिल जाएगा। तो वहाँ से भी आप लोग मोबाइल ऐप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और जो लोग जो है अभी तक इसको लाइक नहीं किए तो लाइक करके, और जो लोग अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।